तो ISL Season 8 का मैच नंबर 17 हो चुका है खत्म। मैच हो रहा था North United FC versus FC Goa, दोनों के बीच एक टक्कर का मुकाबला हुआ है और भाई यहाँ पर विनर बन के आया है नॉर्थ ईस्ट यूनाइटेड एफसी एक लेट गोल के चलते खसा हमारे के द्वारा। मैच बहुत ही तगड़ा था, मैच देखने में हमें बहुत ज़्यादा मज़ा आया है। चलिए इस मैच को हम लोग रिव्यू कर लेते हैं। मैच का क्या इंपॉर्टेंट पॉइंट है मैं आपको बताऊंगा, कौन सा खिलाड़ी ने अच्छा क्या है, इसके अलावा मैच का स्टैट्स क्या है, ये सब कुछ आपको जानने को मिलेगा इस मैच से रिलेटेड। तो इस वीडियो का अंत तक जरूर देखते रहना। तो इस मैच पर अगर दोनों टीमों का लाइनअप देखा जाए तो मैंने आपको जिस तरीके से प्रीव्यू वीडियो में बताया था उससे थोड़ा बहुत चेंजेस देखने को मिला है। नॉर्थ यूनाइटेड एफसी में सुभाषिस बोस, उसके बाद पैट्रिक, प्रभात लाकरा, गुरजिंदर कुमार, उसके बाद खसा खमरा, हना संदर, सहना सिंह को मौका मिला था जिनका नाम मैंने आपको नहीं बताया था। उसके बाद रोचर जिला भी शामिल हुआ था, उसके बाद सुहेर था, मैथ्यूज था और यहाँ पर आपको बपुया देखने को मिला है। तो ये रहा नॉर्थ यूनाइटेड एफसी का लाइनअप। दूसरी तरफ अगर एफसी गोवा की देखा जाए तो यहाँ पर धीरज सिंह, उसके बाद सेसन डायलॉन फॉक्स का एंट्री हुआ है, इनका नाम मैंने आपको नहीं बताया था प्रीव्यू वीडियो में। उसके बाद सेटन Fernandes, Ivan Gonzalez, Alberto Noguera, Princeton Rebello, Alexander, उसके बाद नौडेम्बा नाउडेम, ग्लेन मार्टिन्स और जॉर्ज ऑर्टिज। यहाँ पर भाई बलिदान दिया गया था एडू बेदिया का। हाँ भाई आज प्लेइंग इलेवन में एडू बेदिया शामिल नहीं था। और मैच स्टार्ट होते ही भाई दोनों टीमों ने अच्छा दमखम दिखाना शुरू कर दिया था। हालांकि ज़्यादा हावी यहाँ पर दिखाई दे रहा था एफसी गोवा। एफसी गोवा लगातार चांस क्रिएट कर रहा था और थ्रेट बन के सामने आया नॉर्थ यूनाइटेड एफसी के डिफेंस के ऊपर। बहुत सारा सेव यहाँ पर सुभाषिस ने किया है भाई और हमें भाई एक बहुत ही बड़ा यहाँ पर झटका मिल गया था। झटका तो नहीं, मैं कहूँगा एक अचंभित कर देने वाला डिसीजन, प्रभात लाकरा को येलो कार्ड मिला और बहुत जल्दी भाई यहाँ पर एक गोल आने वाला था क्योंकि दोनों के तरफ से भाई चांसेस क्रिएट हो रहा था। और 10 मिनट में 10 मिनट में पहला गोल आया और यहाँ पर लीड लिया भाई नॉर्थ यूनाइटेड एफसी ने। छारा ने ज़बरदस्त यहाँ पर भाई फिनिश किया था। हाँ, पोस्ट में लगकर अंदर आया था, कहीं ना कहीं लग रहा था कि पोस्ट में लगकर बाहर ना चले जाए, लेकिन भाई उन्होंने अच्छा फिनिश किया था, अंदर आया और इस गोल को असिस्ट किया था कोरियोर ने। उसके तुरंत बाद भाई तीन मिनट के अंदर अंदर यहाँ पर एफसी गोवा ने बराबरी का स्कोर कर दिया, वन वन स्कोर लाइन कर दिया, क्योंकि अल्बर्टो नगोरा ने एक ज़बरदस्त असिस्ट किया था अलेक्जेंडर जेसुराज को और उन्होंने भाई सिर्फ टैप इन करके बॉल को घुसा दिया था। यहाँ पर भाई बॉक्स के अंदर ही ज़बरदस्त हलचल हमें देखने को मिल रहा था और बॉल इधर उधर होते होते नगोरा के पैर से गया अलेक्जेंडर के पैर पर और अलेक्जेंडर ने यहाँ पर सीधा सीधा टैप इन कर दिया और स्कोर लाइन को वन वन कर दिया। उसके बाद लगातार हमें भाई दूसरी तरफ से अटैक देखने को मिल रहा था, लेकिन सत्रह मिनट पे एक भाई अचंभित कर देने वाले डिसीजन नॉर्थ यूनाइटेड एफसी के हेड कोच द्वारा प्रभात लकरा को बाहर कर को अंदर डाला गया और लकरा भाई बहुत ही ज़्यादा डिसअपॉइंटेड था इस डिसीजन से। यहाँ पर क्या उनके परफॉर्मेंस के चलते उनको बाहर किया गया या किस तरीके से सोचा गया मुझे पता नहीं है, ये बदलाव क्यों था, क्योंकि उन्होंने सिर्फ एक ही गलती किया था जिसके चलते उनको बाहर किया गया, चोट भी नहीं था। तो ये भाई बहुत ही अचंभित कर देने वाला एक डिसीजन था नॉर्थ यूनाइटेड एफसी के खेमे से। लेकिन उसके बाद हमें बहुत ही सटर तरीके से मैच देखने को मिला है। दोनों के तरफ से चांस क्रिएट हो रहा था, हालांकि ज़्यादा खेल रहा था भाई यहाँ पर, ज़्यादातर दबदबा बना के रखा था एफसी गोवा और मैच को भाई पहले हाफ में पूरी तरीके से कंट्रोल कर रहा था। बहुत सारे चांसेस क्रिएट किया है लेकिन भाई फिनिश नहीं आ पा रहा था। अप फ्रंट में ऑर्टिज को कुछ खुला मौका मिला था लेकिन सुभाषिस रॉय ने भाई बहुत ही अच्छी तरीके से सेव किया था उन सभी शॉर्ट ऑन टारगेट को। उसके बाद जब सेकंड हाफ स्टार्ट हुआ, सेकंड हाफ में भी भाई वही हाल देखने को मिला है। हालांकि यहाँ पर कुछ देर तक नॉर्थ यूनाइटेड एफसी ने पकड़ के रखा था, नॉर्थ यूनाइटेड एफसी को अच्छी तरीके से डिफेंस कर रहा था, लेकिन ज़्यादा से ज़्यादा चांस भाई यहाँ पर क्रिएट हो रहा था एफसी गोवा की तरफ से ही। फिर से वही भाई प्रॉब्लम फिनिश नहीं हो पा रहा था। मैंने आपको प्रीव्यू वीडियो में बताया था कि आप फ्रंट में जाकर फिनिश नहीं आ रहा है। कबरेरा भाई एज स्ट्राइकर आया है लेकिन उनको भी प्रॉपर तरीके से यूज़ नहीं कर पा रहा है जो नया रूल्स है उसके अनुसार। उसके बाद कुछ चेंजेस हमें देखने को मिला है यहाँ पर, जैसे कि नारोम के जगह देवेंद्र मुनगांवकर, उसके बाद प्रिंसटन रेवले के जगह भाई नेमिल का आज डेब्यू हुआ है। हम लोग बहुत दिनों से तरस रहे थे कि इस खिलाड़ी को कब देखेंगे हम लोग ISL में, और भाई आज फाइनल उनका एंट्री हो चुका है और उनके आते ही भाई हमें मैच में थोड़ा और ज़्यादा एनर्जी देखने को मिला है। बहुत सारा उन्होंने अच्छा अच्छा पासेस दिया है और थ्रेट बना रहा था, चांस क्रिएट कर रहा था एफसी गोवा के लिए। उसके बाद नॉर्थ यूनाइटेड एफसी की तरफ से भी कुछ हमें सब्स्टिट्यूशन देखने को मिला है। देसन ब्राउन का एंट्री हुआ था पैटिक के जगह और उन्होंने भी भाई आकर कुछ थ्रेट तैयार किया था। इसके अलावा मैथ्यूज ने भाई एक ज़बरदस्त शॉट लिया था जो कि क्रॉस बार में जाकर भाई लग गया था, एकदम हाफ पीस से उन्होंने शॉट को लगाया था। इस तरीके का एक फिनिश हमें राफेल क्रिवेलारो की तरफ से देखने को मिला था शायद last season North United FC के खिलाफ, और वो गोल में तब्दील हुआ था, लेकिन ये भाई गोल में तब्दील नहीं हुआ था। धीराज सिंह बाहर आकर बॉल को कलेक्ट करने की कोशिश किया था लेकिन बॉल उनके पीछे चला गया, लेकिन भाई यहाँ पर किस्मत खराब है, मैथ्यूज का क्रॉस बार में जाकर बॉल लगकर बाहर आ गया। इसके अलावा बहुत सारा शॉट ऐसा था नॉर्थ यूनाइटेड एफसी का जो कि भाई पोस्ट में लगकर बाहर चला गया और कहीं ना कहीं सेव भी अच्छा किया था यहाँ पर उनके धीराज सिंह ने। लेकिन हम लोग क्या कर सकते भाई, जो मैच का विनर है वो अनएक्सपेक्टेड था, क्योंकि मैच एकदम अंत में जाकर हमें देखने को मिला है इस मैच का विनर। एकदम रेगुलेशन टाइम ख़त्म होने के बाद जो एक्स्ट्रा टाइम होता है वहाँ पर खसा खमारा ने शायद 93 मिनट पर खसा खमारा ने एक ज़बरदस्त शॉट किया था। भाई क्या मारा इन्होंने बॉल को, एकदम भाई कोई भी चांस नहीं था यहाँ पर धीराज सिंह के पास। बॉक्स के बाहर से भाई ज़बरदस्त शॉट यहाँ पर खसा खमारा के एकदम डायरेक्ट इसको असिस्ट किया था देसन ब्राउन ने और भाई यहाँ पर नॉर्थ यूनाइटेड एफसी ने स्कोर को बढ़त कर दिया था अपने तरफ। दो एक से स्कोर लाइन हमें नज़र आया। उसके बाद टाइम का कुछ खपत किया, रोचा जिला के जगह इमरान खान को भेजा गया। उसके बाद शॉट लेने में देर कर रहा था यहाँ पर इनके गोलकीपर नॉर्थ यूनाइटेड एफसी का, तो बहुत सारा ऐसा टाइम का खतप खपत हुआ और यहाँ पर जीत मिला नॉर्थ यूनाइटेड एफसी को। दो एक से नॉर्थ यूनाइटेड एफसी ने यहाँ पर जीत हासिल किया है। लेकिन हम लोग यहाँ पर अगर स्टैट देखें तो भाई उसके अनुसार कहीं ना कहीं पलड़ा एफसी गोवा का ही भारी था, सिर्फ रिजल्ट उनके तरफ नहीं गया है। 61 परसेंट बॉल पोजीशन, 39 परसेंट यहाँ पर बॉल पोजीशन था नॉर्थ यूनाइटेड एफसी का, 61 एफसी गोवा का। उसके बाद अगर हम पासिंग एक्यूरेसी की बात करें तो यहाँ पर भी ज़्यादा था। उसके बाद सक्सेसफुल पैसेस की अगर बात किया जाए तो यहाँ पर भी एफसी गोवा ज़्यादा था। शॉट ऑन टारगेट की अगर बात किया जाए तो यहाँ पर आठ शॉट ऑन टारगेट थे एफसी गोवा का, चार शॉट ऑन टारगेट था नॉर्थ यूनाइटेड एफसी का। उसके बाद यहाँ पर अगर मैं बात करूँ शॉट ऑफ टारगेट का तो यहाँ पर भी ज़्यादा था। तो ज़्यादातर भाई अटैक यहाँ पर हमें एफसी गोवा की तरफ से ही देखने को मिला है, लेकिन जीत मिला है नॉर्थ यूनाइटेड एफसी को, क्योंकि उन्होंने मौके को भुनाया है, ज़्यादातर मौके को उन्होंने भुनाया है और उनको जीत मिला है। एफसी गोवा के लिए भाई फिर से बैड लक, लगातार तीन मैच या चार मैच लगातार मैच भाई वो हारते ही गया है, तीन मैच हार चुका है लगातार इस सीज़न में, अभी तक उनको एक भी पॉइंट नहीं मिला है। लेकिन नॉर्थ यूनाइटेड एफसी ने आज तीन पॉइंट चोरी कर लिया या छीन लिया है एफसी गोवा से, ये हम लोग कह सकते हैं। चोरी एक गलत वर्ड है, लेकिन छीन लिया है ऐसा हम लोग कह सकते हैं नॉर्थ यूनाइटेड एफसी एफसी गोवा से तीन पॉइंट। और इसके बाद अगर कुछ खिलाड़ी की बात किया जाए तो नॉर्थ यूनाइटेड एफसी की तरफ से भाई सुभाषिस रॉय चौधरी क्या कमाल का परफॉर्मेंस डाला है, उन्होंने बहुत ही अच्छा आज डिस्प्ले दिखाया है, बहुत सारे इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट सेव लगाया है। इसके अलावा अगर मैं बात करूँ इनके मिडफील्ड की तो भाई हरनन संटना, खसा खमारा, सहनाज सिंह, ये सभी खिलाड़ी ने बहुत ही अच्छा खेला है। और इसके अलावा अगर अप फ्रंट की बात किया जाए तो भाई आज छारा, मैथ्यूज और सुहेर, ये तीनों खिलाड़ी ने अपना परफॉर्मेंस डाल दिया था, जान झोंक दिया था। रोशा जिला के फास्ट गोल के चलते ही भाई कहीं ना कहीं लीड मिला था नॉर्थ यूनाइटेड एफसी को और उनके वजह से ही कहीं ना कहीं एक जीत भी आया है, क्योंकि एक गोल में उनका योगदान था। तो छारा को मैंने मैंने कॉन्ग्रेचुलेसन उनके इस गोल के लिए और नॉर्थ यूनाइटेड एफसी को भी कॉन्ग्रेचुलेसन इस जीत के लिए, इस सीज़न के फास्ट तीन पॉइंट के लिए। दूसरी तरफ अगर मैं एफसी गोवा की बात करूँ तो एफसी गोवा की तरफ से धीरज सिंह ने कुछ भाई गलती किया है, जिसके चलते उनको खमियाजा भुगतना पड़ा है, लेकिन उन्होंने कुछ बॉल को सेव भी किया है। इसके अलावा इनके डिफेंस लाइन भाई बहुत ही सुदृढ़ आज दिख रहा था। इवन गोंजालेज और डेलन फॉक्स का जोड़ी नज़र आया सेंटर बैक पर, जिसके चलते इनका जो डिफेंस लाइन है भाई बहुत ही मजबूत था, एकदम एंड तक इस मैच को रोक के रखा था, एक भी गोल नहीं आने दे रहा था नॉर्थ यूनाइटेड एफसी की तरफ से। नॉर्थ यूनाइटेड एफसी जितना भी चांस क्रिएट कर रहा था बॉक्स के बाहर से, बॉक्स के अंदर उतना अच्छा थ्रेट नहीं बना पा रहा था, जो कि भाई पूरा क्रेडिट यहाँ पर एफसी गोवा का डिफेंस लाइन को जाता है। इसके अलावा मिडफील्ड में हमें आज क्रिएटिविटी देखने को मिला है, कहीं ना कहीं मैं कहूँगा कि जॉर्ज ओर्टिज मिडफील्ड में अगर रहता है तो अच्छा रहेगा, फिनिश में उतना ज़्यादा उनके एबिलिटी नहीं है, एबिलिटी नहीं है, जो है भाई वो है। और एडू विद्या को भाई यहाँ पर खिलाना चाहिए, एडू विद्या को भी भाई आज मौका मिला था लेकिन सब्सटीट्यूशन पर। इसके अलावा देवेंद्र मुनगांवकर ने भी अपना कुछ छाप छोड़ा है, लेकिन टॉप परफॉर्मेंस भाई आज ऑर्टिज का ही था। बहुत सारे चांसेस उन्होंने मिस किया है लेकिन उन्होंने क्रिएट भी किया है। और अल्बर्ट नगुरा भी आज अच्छा खेला है और जेसुराज का भी नाम लेना पड़ेगा क्योंकि भाई गोल स्कोरर है। तो बाकी अगर पूरा टीम देखा जाए एफसी गोवा का तो भाई सभी ने अच्छा खेला है, अच्छा टीम वर्क था, लेकिन जीत उनके हाथ नहीं लगा है, बैड लक। तो ये रहा भाई मेरी तरफ से इस मैच का एक छोटा सा रिव्यू। आप लोग भी क्या सोच रखते हो इस मैच के ऊपर कमेंट करके जरूर बताइए। फिलहाल इस वीडियो को यहीं पर एंड कर रहा हूँ। आपको बहुत बहुत शुक्रिया टाइम निकाल के इस वीडियो को देखने के लिए। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक जरूर कर दीजिए, अपने दोस्तों से इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए ताकि उनको भी इस तरह की इंपॉर्टेंट चीज़ों के बारे में पता चले। और आपने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर दीजिए ताकि आपको फटाफट नोटिफिकेशन मिल जाए जब भी मैं वीडियो अपलोड करूँ।